Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं शेयर करूंगी एक restaurant style recipe, लेकिन बहुत इजीली बनेगा। आज मैं बनाऊंगी Egg Lababdar। चिकन लबाबदार, पनीर लबाबदार तो बहुत खाए होंगे, लेकिन ये Egg Lababdar की इजी रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें इस तरीके से। आशा करती हूँ कि पसंद आएगा। अगर पसंद आए वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इधर मैंने एक ब्लेंडर जार में दो बड़े साइज़ के टमाटर को रफली चॉप करके ले लिया है और दो बड़े चम्मच इधर मैंने काजू का टुकड़ा लिया है। तो इसे डाल के एक स्मूथ सा पेस्ट बना लेंगे। और इधर एक पैन में मैंने तीन से चार बड़े चम्मच ऑयल ले लिया है। इसमें डाला है एक तेज़पत्ता, एक छोटा टुकड़ा दालचीनी, दो छोटी इलायची और हाफ टी स्पून जीरा और इसको थोड़ा सा भून लेंगे। अभी इसमें डालेंगे दो बड़े साइज़ के प्याज, जिसको मैंने एकदम बारीक चॉप करके लिया है। इसको भी गुलाबी करके भून लेंगे। तो देखिए इसका कलर जो है इस तरीके से पिंकिश हो गया है। तो अभी इसमें वन टीस्पून अदरक का पेस्ट और वन टीस्पून लहसुन का पेस्ट डाल के तीन से चार मिनट इसको भुना है, जब तक ना इसका कच्चा स्मेल चला जाए। अभी इसमें दो चम्मच मैंने पानी डाल दिया है ताकि जो सूखे मसाले हैं वो ना जले। इसमें मैंने डाला है वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर, टू टीस्पून धनिया पाउडर, थ्री फोर टीस्पून जीरा पाउडर और one and half teaspoon Kashmiri लाल मिर्च पाउडर और थोड़ा सा पानी मैंने ऐड किया है और इसको डाल के इसको दो मिनट तक चलाते हुए भूनेंगे। तो देखिए इसको मैंने अच्छे से भून लिया है। अभी इसमें टमाटर और काजू का पेस्ट था वो ऐड करेंगे और टमाटर को अच्छे से पका कर लेना है। तो मैं इसको ढक कर पकाऊंगी। बीच में दो से तीन बार इसको खोल कर मैंने चला लिया है। जब तक ना ऑयल सेपरेट हो जाए तब तक इसको भूनना है। देखिए इसको कवर कर दिया है और बीच में थोड़ा सा इसको खोल के चला लेंगे क्योंकि इसमें काजू है तो नीचे से लगने का डर है, तो बीच बीच में ज़रूर चलाते रहे। देखिए टमाटर अच्छे से भून चुका है, ऊपर पूरा ऑयल आ चुका है। तो थोड़ा सा मैंने मिक्सर को धो के उसका पानी ऐड कर दिया है। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और थोड़ा सा चीनी डालेंगे टमाटर की जो खटास है उसको बैलेंस करने के लिए। वन टेबलस्पून कसूरी मेथी को थोड़ा सा क्रश करके डाल दिया है।
One four teaspoon garam masala powder डाला है और घर का जो मलाई होता है वो मैंने दो चम्मच ऐड किया है। ये ऑप्शनल है, आप चाहे तो फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हो, इससे थोड़ा सा रिचनेस आएगा। इसे डाल के अच्छे से मिला लेंगे। थोड़ा सा चॉप किया हुआ हरा धनिया डाल दिया है। इसको ढककर पाँच मिनट तक पकाएँगे। पाँच मिनट हो चुका है, ग्रेवी बिल्कुल रेडी है। देखिए ऊपर ऑयल पूरा आ चुका है। तो अब इसमें अंडा ऐड करेंगे। इधर मैंने चार अंडे को इस तरीके से ऊपर से डाल दिया है। और इस रेसिपी के लिए इस तरीके का फ्लैट पैन ही यूज़ करें ताकि अंडा जो है एक के साथ एक मिक्स ना हो। तो थोड़ा सा अंडे के ऊपर मैंने काली मिर्च का पाउडर और थोड़ा सा नमक स्प्रिंकल कर दिया है। अभी लो फ्लेम में इसको पकाएँगे पाँच मिनट तक, उसी में ये बॉयल हो जाएगा अंडा। थोड़ा सा हरी मिर्च डाला है गार्निशिंग के लिए और थोड़ा सा चॉप किया हुआ हरा धनिया। पाँच मिनट हो चुका है। देखिए अंडा इस तरीके से ऊपर से हल्का सा सेट हो जाएगा, जो अंडे का येलो है इस तरीके से। तो अभी इसको ढककर और पाँच मिनट रखेंगे, लेकिन फ्लेम को अभी मैंने ऑफ़ कर दिया है। उसके बाद इसको सर्व कर सकते हैं। देखिए इजीली Egg Lababdar रेडी हो गया है। अगर कुछ भी रेस्टोरेंट स्टाइल खाना हो और इजीली बन भी जाए तो उस टाइम पे आप इस रेसिपी को ट्राई कर सकते हैं। रोटी पराठे के साथ बहुत अच्छा लगेगा। रेसिपी अगर पसंद आया है, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं मिलूँगी नए रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye. Thank you for watching.